दोस्तों, महाराष्ट्र चुनाव में एमआईएम के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और उनके छोटे भाई अकबरुद्दीन ओवैसी साहब का चुनाव प्रचार जोर पर है। इस बार दोनों भाई एक साथ चुनाव प्रचार में उतर चुके हैं और सबसे पहले अकबरुद्दीन ओवैसी साहब औरंगाबाद में चुनावी सभा को संबोधित किए और बड़े भाई धुले विधानसभा में एमआईएम के उम्मीदवार के लिए वोट मांग रहे हैं। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में चौदह विधानसभा सीट काफ़ी चर्चे पर है, क्योंकि एमआईएम ने चौदह उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतारा है और इस वक्त असदुद्दीन ओवैसी साहब अपने छोटे भाई को लेकर चुनाव प्रचार में उतर चुके हैं। यानी छोटे भाई को उतरने के बाद और सियासी माहौल गर्म हो चुका है। दोनों का ताबड़तोड़ चुनाव प्रचार चल रहा है और जिस वजह से सियासी गलियारों में खलबली मची है। औरंगाबाद से कभी असदुद्दीन ओवैसी साहब खाली हाथ नहीं लौटे हैं। सबसे पहले 2014 में उनके उम्मीदवार कामयाब हुए, उसके बाद 2014 के बाद 2019 में भी वो अपना उम्मीदवार उतारे, वहां पर भी दो उम्मीदवारों को कामयाबी मिली। 2024 में लोकसभा चुनाव में एक उम्मीदवार उनके थे इम्तियाज जलील साहब, लेकिन इस बार कामयाब नहीं हुए। आखिर 2024 में ही विधानसभा चुनाव में डटकर मुकाबला करने के लिए आ चुके हैं और इस बार 14 विधानसभा सीट को अपने झोली में लाने के लिए प्रयास में है। चूँकि एक तरफ इम्तियाज जलील साहब औरंगाबाद ईस्ट से चुनाव लड़ रहे हैं और सबसे पहले अकबरुद्दीन ओवैसी साहब उन्हीं के विधानसभा में पहुंचे और चुनावी सभा को संबोधित किए। महाराष्ट्र चुनाव में औरंगाबाद ईस्ट विधानसभा काफ़ी हॉट सीट है, चूँकि एमआईएम के बड़े लीडर इम्तियाज जलील साहब चुनावी मैदान में है और इम्तियाज जलील साहब को हराने के लिए विपक्ष ने पूरी ताकत झोंक दी है। चूँकि इम्तियाज जलील साहब के मुखालिफ में लंबी फहरिस्त उम्मीदवारों की है जो मुस्लिम मुस्लिम समाज से हैं। अब जो है अकबरुद्दीन ओवैसी साहब और असदुद्दीन ओवैसी साहब मुस्लिम समाज को गोलबंद करने में लगे हैं और उनके अंदर सियासी बेदारी लाने के लिए हर सभा में कोशिश कर रहे हैं। देखना यह है कि महाराष्ट्र चुनाव में इस बार असदुद्दीन ओवैसी साहब की पार्टी को कितने उम्मीदवार कामयाब होते हैं, चूँकि असदुद्दीन ओवैसी साहब कभी खाली हाथ नहीं लौटे हैं। महाराष्ट्र के लोगों ने उसे कभी खाली हाथ नहीं भेजा है। कभी दो सीट दिए हैं, फिर दोबारा दो सीट दिए हैं, लेकिन इस बार खुद जो है ज़्यादा से ज़्यादा सीट आने की उम्मीद है। जैसा कि इम्तियाज़ जलील साहब ने ये संकेत दे दिया है कि सरकार बनाने के लिए एमआईएम के पास आना होगा और वही देखने के लिए पूरी मेहनत कर रहे हैं। क्योंकि एमआईएम इस बार किंग मेकर अपने आप को साबित कर रहा है और जिसके लिए इम्तियाज़ जलील साहब ने पहले ही ऐलान कर दिया है। इम्तियाज़ जलील साहब कह रहे हैं कि सरकार बनेगा तो हमारे समर्थन से बनेगा और चुनाव परिणाम आने के बाद सभी लोग मेरे पास आएंगे। बहरहाल इस वक्त असदुद्दीन ओवैसी साहब और अकबरुद्दीन ओवैसी साहब का चुनाव प्रचार जोर पर है और महाराष्ट्र के सियासी गलियारों में खलबली मची हुई है। लगातार अपडेट पाने के लिए सबसे पहले आप हमारे the message news YouTube channel में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, या हमें फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा। फॉलो कीजिएगा तो हर अपडेट आपको सही समय पर मिलेगा। चलिए दोस्तों, बस इतना ही तक फिर।